हेलो जी, नमस्कार, सलाम, सत श्री अकाल, ऑल my राजा बेटा एंड राजा बेटियां, I wish you all a warm welcome. तहे दिल से नमस्कार, प्यार भरा एंड ढेरों गुड विशेस मेरी तरफ से आपके उज्जवल भविष्य के लिए। थोड़ी देर पहले ही आप लोगों के साथ हम एक स्पेशल सेशन ले रहे थे। बहुत से बच्चों को ये जिज्ञासा थी कि किस तरह से इतने कम समय में अब हम कुछ इफेक्टिव तरीके से कोचिंग लेकर के आगे बढ़ पाए। सो हमने आपके साथ एक स्पेशल सेशन किया था क्रैश कोर्स को लेकर के, सफलता की वो सीढ़ी जो आपको आपके ख्वाबों को पूरा करने में मदद करेगी। मैं आपका अपना doctor Sachin Kapoor with nearly 20 years of teaching experience आपके सामने हूं। आपका प्यार है, आपकी रिस्पेक्ट है जो आज इतनी एनर्जी के साथ आपके सामने खड़े हैं। इंपॉर्टेंट बात, टेलीग्राम का ये ऐप, भाई ये होना जरूरी है आपके पास। टेलीग्राम का ऐप जब आप डाउनलोड कर लेते हैं तो tinyurl.com/neetlivechat आप अपने फोन के ब्राउजर में टाइप करेंगे और इसके जरिए आप हमारे साथ जुड़ जाते हैं। उसके बाद आपको हमेशा बताते हैं प्लस के इस बेहतरीन प्लेटफॉर्म के बारे में। एक बार मैं स्क्रीन पे नजर डालना चाहूंगा कि कौन-कौन से मेरे राजा बेटा जुड़ चुके हैं हमारे साथ। हाँ जी, <clears throat> we have Dolly, Vaibhavi, Sanyogini, Nancy, Yukta, Javed, Anand, Asra, Vaishali, Anand ji प्रणाम, युक्ता नमस्कार, अभिमन्यु, रमेश, वेदांत, वैभवी नमस्कार जी, सबको ढेर सारा प्यार मेरी तरफ से। सो प्लस का ये बेहतरीन प्लेटफॉर्म आपकी परफॉर्मेंस में और ज्यादा चार चांद लगाता है। प्लस पे बहुत सारे कोर्सेज चल रहे हैं और आपके लिए हम एक बेहतरीन क्रैश कोर्स भी लेकर के आए हैं। अनअकैडमी का ये बेहतरीन लर्निंग ऐप आपके सेलफोन में होना जरूरी है। अनअकैडमी का ऐप इंस्टॉल करने के बाद, इंस्टॉल कर लिया आपने प्ले स्टोर से ऐप, फिर आपको क्या करना है, नीट वाली कैटेगरी में जाना है, राइट। प्लस, प्लस वाली कैटेगरी चुननी है हमने, राइट। एंड प्लस में आप क्या तैयारी कर रहे हैं, नीट के लिए। फिर आपको लेना है सब्सक्रिप्शन। सब्सक्रिप्शन के लिए आपके पास अलग-अलग ऑप्शंस आ जाएंगे, एक महीने का, तीन महीने का, छह महीने का, बारह महीने का या चौबीस महीने का, यानी दो साल का। नाउ अगर आप ऐसे स्टूडेंट हैं जो इस समय ट्वेल्थ स्टडिंग हैं या आप ड्रॉपर हैं, तो भाई आपके पास जो बेहतरीन ऑप्शन बनता है, या आप थ्री मंथ्स का लीजिए या सिक्स मंथ्स का लीजिए। क्रैश कोर्स जो है हम थ्री मंथ्स वाला करा रहे हैं और अगर आप सिक्स मंथ्स का लेते हैं सो थ्री मंथ्स के बाद हम रिवीजन राउंड भी देंगे उसमें। बहुत से बच्चों का सवाल था क्रैश कोर्स कितनी ड्यूरेशन का है, थ्री मंथ्स में आपका सिलेबस कंप्लीट करवा दिया जाएगा, राइट जी। और आपके लिए जरूरी क्या है कि जल्द से जल्द आप सब्सक्रिप्शन लें। सब्सक्रिप्शन एक चाबी की तरह है, आपने सब्सक्रिप्शन ले लिया, लॉगिन आईडी पासवर्ड आपके पास है, आप उसे लगा करके अपने कंप्यूटर पे, अपने मोबाइल पे, टैब पे आप सब टीचर्स के लेक्चर्स देख सकते हैं लाइव, जो भी टाइम स्लॉट बेस्ट आपको बैठ रहा है जिस समय का। मान लीजिए 7 से 8 बजे की शाम को बात है, अश्विनी सर केमिस्ट्री ले रहे हैं, 8 से 9 बजे मैं आपके साथ बायोलॉजी ले रहा हूं, 9 से 10 बजे फिजिक्स की महेंद्र सर की क्लासेस हैं। सो क्लासेस का टाइम भी हम क्लैश नहीं करेंगे, राइट जी। सो ये है प्रोसीजर। नाउ इंपॉर्टेंट बात है, जब आप क्रैश कोर्स लेते हैं तो आप मेरे नाम का कोड यूज करेंगे, दैट इज SACHINLIVE, तो आपको स्पेशल डिस्काउंट मिलेगा फीस में 10% का। क्लियर है जी बेटा, कोड समझ आ गया आपको, राइट? आयान आगे बढ़ सकते हैं। बुशरा अंसारी वेलकम जी। Bushra, you are a part of the Unacademy family now, welcome to Unacademy family. बिल्कुल प्रभात ने सही कहा है कि ये तो एक चाबी की तरह है। चलो जी आगे बढ़ते हैं। कोड मैंने फिर से आपके लिए लिख दिया यहाँ पे, SACHINLIVE मेरे नाम का। सपनों को सच करना है तो SACHINLIVE, you will be getting 10% off. आप जो है इसमें फीस में डिस्काउंट ले लेंगे इसमें। चलिए जी अब हम आ जाते हैं अपने लेक्चर पे। ये बातें जरूरी थी इसलिए हमने आपके साथ शेयर करी। Human health and disease हम पढ़ रहे हैं, लेक्चर नंबर 7 है और आज देखते हैं कि मेरे पास आपको बताने के लिए क्या है, कौन-कौन सी डिजीजेस हमने डिस्कस करनी है। उससे पहले एक कोटेशन आपके साथ जरूर शेयर करना चाहूंगा। आप में से ही किसी स्टूडेंट ने ये मेरे साथ शेयर करी तो मुझे बड़ी अच्छी लगी, सो मेरा मन किया कि मैं आपके साथ जरूर शेयर करूं। Everything you have ever wanted is on the other side of the fear. आपके अंदर का जो डर है, जो खौफ है, उसके परे जाइए, उसके पीछे ही वो सब चीजें हैं जो आपको चाहिए। सो इस समय जो डर लग रहा है नीट को लेकर के, भाई उस डर को दूर कीजिए, सफलता आपके कदम चूमेगी। शुरू करते हैं जी human health and disease. Broad classification आपको हर बार बताता हूं ताकि आपको पता चल सके कि हम इस ओवरऑल चैप्टर में कौन से चरण पे पहुंच चुके हैं। कॉन्जेनिटल या जेनेटिक डिसऑर्डर्स वो हैं जो जन्म से ही प्रेजेंट हैं। एक्वायर्ड डिजीजेस वो हैं जो बाद में होती हैं जन्म के, कम्युनिकेबल या नॉन कम्युनिकेबल हो सकती हैं। कम्युनिकेबल में ऐसी बीमारियां जो छूने से फैल जाती हैं एक से दूसरे में, कॉन्टेजियस, और जो वेक्टर्स के थ्रू फैलती हैं non contagious. Non communicable diseases वो जो एक से दूसरे में नहीं फैलती हैं, जिसमें हम डिस्कस करेंगे deficiency diseases, vitamin deficiency, hormone deficiency, degenerative diseases, addiction, alcohol का एडिक्शन, टोबैको का addiction, drug addiction, allergy, mental disorders and cancer, right. फिलहाल हमने शुरू करा हुआ है कम्युनिकेबल डिजीजेस, वो बीमारियां जो एक से दूसरे में फैलती हैं। मैं इसमें ऑलरेडी डिस्कस कर चुका हूं आपके साथ डिजीजेस कॉज्ड बाय प्रोटोजोन्स, जैसे malaria, amoebiasis, giardiasis, leishmaniasis, trichomoniasis. Bacterial diseases, typhoid, tetanus, cholera, leprosy, anthrax, meningitis, plague, pneumonia, ये सब हमने डिस्कस करी थी। Diphtheria also. Diseases caused by viruses, smallpox, measles, chicken pox, dengue, chikungunya, येलो फीवर, सार्स, कितनी सारी बीमारियां इसमें डिस्कस करी थी। इसके बाद हमने helminth diseases शुरू करी, जिसमें मैंने आपको टेपवर्म का लाइफ साइकिल बताया था complete, that is Taenia solium, pork tapeworm के बारे में, जो कि टीनियासिस करता है, या फिर उसका लार्वा क्या कर देता है, सिस्टीसर्कोसिस, राइट। सो इसी में आज हमने आगे कंटिन्यू करना है और helminth diseases आपके साथ डिस्कस करूंगा, एस्केरिस का लाइफ साइकिल डिस्कस करूंगा, वुचेरेरिया बेनक्रॉफ्टी फिलेरियल वर्म जो होता है वो डिस्कस करेंगे, fungal diseases भी हम इसमें डिस्कस करेंगे आज के सेशन में। चलिए helminth diseases पे आ गए हम, जिसमें taeniasis we have already discussed, Taenia solium, pork tapeworm, cysticercosis by the larva of pork tapeworm. The larva is called what? Cysticercus larva और the bladder worm. मैंने आपको बताया था कि मीजली पोर्क कंज्यूम कर लेने से ये हमें टीनियासिस हो जाता है। लार्वा जब आपकी इंटेस्टाइन में पहुंचता है तो या तो वो एडल्ट टेपवर्म में बदल जाता है, टीनियासिस करता है, या फिर वो लार्वा लार्वा ही बना रहता है और वो आपके ब्रेन तक पहुंच सकता है, आंखों तक पहुंच सकता है, वो और भी भयानक कंडीशन हो जाती है। सादी भाषा में हम कह देते हैं कि पेशेंट के ब्रेन में कीड़े चले गए हैं। दैट कीड़ा is actually the larva of tapeworm, very dangerous. इलाज कर पाना भी बहुत मुश्किल हो जाता है। जब आप एमआरआई स्कैन करवाएंगे अपने पेशेंट का, तब आपको पता चल पाएगा कि पेशेंट के ब्रेन में टेपवर्म का लार्वा पहुंच चुका है, सिस्टीसर्कस लार्वा, जिसके चारों तरफ एक सिस्ट बना हुआ है, जिसपे अधिकांश दवाइयों का असर हो पाना भी मुश्किल हो जाता है। क्लियर है मेरे राजा बेटा? राइट जी, आई एम फाइन बेटा। दीपक, स्वाति, अनुरेश, धनराम, आनंद, विनय, सत्यप्रकाश, शुमाइला, साक्षी, दीपक, तनु, वंडरफुल जी, 300 से ज्यादा लोग हमारे साथ जुड़े हुए हैं, दैट्स रियली ग्रेट। आगे बढ़ते हैं, आज की कहानी मैं शुरू करूंगा आपके साथ एस्कैरियासिस के साथ, जो कि एस्कैरिस लुम्ब्रिकॉइड्स करता है, common roundworm, the most common intestinal parasite of humans. Filariasis discuss करेंगे, राइट, फेसियोलोप्सियासिस डिस्कस करेंगे, schistosomiasis, hydatid disease जो कि डॉग टेपवर्म करता है, Echinococcus granulosus, ankylostomiasis, enterobiasis, trichinellosis, dracunculiasis, trichuriasis, loiasis, ये सारी डिजीजेस आपको पता होनी चाहिए। सभी हमें डिटेल में नहीं करनी है, जो डिटेल में डिस्कस करनी है वो आपके सामने है। दैट इज एस्कैरियासिस, नाम से अंदाजा लग रहा है, एस्कैरिस लुम्ब्रिकॉइड्स। तो चलिए, आप देख पा रहे हैं मेरे पीछे यहां पे एक सर्जिकल प्रोसीजर जिसमें पेशेंट की इंटेस्टाइन में से राउंड वर्म निकाले जा रहे हैं। आपको देख करके भी बहुत अजीब लग रहा होगा, शायद एक नोजिया फीलिंग भी हो रही होगी, लेकिन आप डॉक्टर बनने जा रहे हैं, आपको अपनी भावनाओं पे, अपने इमोशंस पे कंट्रोल रखना है, तभी एक पत्थर दिल की तरह ही आप ये काम कर पाएंगे, अदरवाइज आपके लिए मुश्किल हो जाएंगे इस प्रकार के सर्जिकल प्रोसीजर्स को कर पाना या सर्जिकल प्रोसीजर्स को देख पाना। मैं स्क्रीन पे नजर डालना चाहूंगा कि बच्चों के क्या <clears throat> कमेंट्स हैं इस चीज पे। हाँ जी, ऋषिकेश, सैफी कमरान, सना, पुनीता, दीपक, हर्षिता, युक्ता, शुभम, मौसमी, रत्ना, प्रथमेश, भरत, मोनीश, बिल्कुल। सो, जल्दी से आपके प्यारे प्यारे लाइक्स जरूर आते रहने चाहिए साथ साथ। ऐसी बेहतरीन स्लाइड्स आपके लिए जो है लेकर के आए हैं हम। पढ़ते हैं जी पहला सेंटेंस। ये जो वर्म आप देख पा रहे हैं, जिसे देख करके आपको अच्छा नहीं लग रहा है इस समय, This ascariasis is caused by Ascaris lumbricoides, which is the common roundworm of humans, Ascaris lumbricoides. It belongs to the phylum Aschelminthes, जिसे नेमैटहेलमिन्थस या नेमेटोडा भी कहते हैं, right? It is the most common worm found in humans. कई बार क्वेश्चन पूछ लेते हैं, the most common intestinal parasite in humans, it is intestinal parasite, uh, Ascaris lumbricoides. And Ascaris lumbricoides का इन्फेक्शन बच्चों में ज्यादा कॉमन है। Infection is more common in children, right? Because contaminated food, water, इन सबसे फैलता है। बच्चे मिट्टी में खेलते हैं, अगर मिट्टी मुंह में डाल ली है तो इसके एम्ब्रियोनेटेड एग शरीर में जा सकते हैं। So infection is more common in children, ascariasis. आगे बढ़ते हैं जी नेक्स्ट स्लाइड में। एस्कैरिस के बारे में जिक्र करते हैं। एशेलमिन्थस फाइलम को बिलोंग करता है। It is a long thin tapering at both worm. It is W O R M, tapering at both ends. It is the largest of the intestinal nematodes. Epidermis secretes a thick extracellular cuticle. इसकी जो एपिडर्मिस है उसके ऊपर एक फर्दर कवरिंग होती है क्यूटिकल। वो क्यूटिकल इसे होस्ट के डाइजेस्टिव जूसेस से बचाता है। आप खुद ही सोच सकते हैं अगर ये इंटेस्टाइन में है तो भाई हमारे डाइजेस्टिव एंजाइम्स इसको खुद को भी तो डाइजेस्ट कर सकते हैं ना, पर ऐसा नहीं हो पाता क्योंकि शरीर के ऊपर एक खास तरह की कवरिंग होती है cuticle that protects the worm from various secretions of the host, right जी। चलिए अब यहां पे एस्कैरिस लुम्ब्रिकॉइड में एक मेन बात ध्यान रखिएगा, ये वर्म सेक्सुअली डायमॉर्फिक होता है, मेल एंड फीमेल अलग है, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है इनमें। आप मेल और फीमेल को एक्सटर्नली देख करके भी पहचान सकते हैं, मेल एस्कैरिस, फीमेल एस्कैरिस। जो मेल एस्कैरिस होता है that has a curved tail, it has penial spicules और द पीनियल सीटे। देख पा रहे हैं मेल एस्कैरिस जो है वो किस तरह से फीमेल एस्कैरिस से डिफरेंट है। लिखा है जी it lives in the digestive system of, uh, alimentary canal of humans, and जो इसका डाइजेस्टिव सिस्टम है एनिमल का that is complete with two openings.
There is a terminal anterior mouth and there is a sub terminal posterior anus. So alimentary canal जो है इसमें कंप्लीट है। यहां लिखा है the worm shows sexual dimorphism. ये बात इंपॉर्टेंट है, कई बार ना क्वेश्चन ऐसे पूछ लेते हैं, which of the following is a sexually dimorphic endoparasite. Dimorphism का मतलब है मेल और फीमेल आप क्लियरली देख करके पहचान सकते हैं, क्लियरली डिस्टिंग्विशेबल है। The female worm is long and straight, the male worm is short and curved. Male worm shows presence of posterior penile setae. That is another important point of difference between male and female. Clear है जी इतना? आगे बढ़ सकते हैं। थैंक यू जी। बब्बन कुमार, पूजा, सलमान, आनंद, तनु, पुनीता। चलो जी, क्लियर है आपको, वंडरफुल। अब सुनिए मेरी बात एस्कैरिस के लाइफ साइकिल के बारे में। एस्कैरिस का लाइफ साइकिल मोनोजेनेटिक है। जब आप मोनोजेनेटिक कहते हैं इसका मतलब एक होस्ट इन्वॉल्व है। So it is written that the life cycle is monogenetic, it involves only one host. और वो वन होस्ट क्या है? ह्यूमंस। तो अब आप सोच रहे हैं कि फिर दूसरों तक इंफेक्शन फैलेगा कैसे? एस्कैरिस जो हमारी इंटेस्टाइन में है, मेल एस्कैरिस, फीमेल एस्कैरिस, बहुत सारे वर्म्स एक साथ हो सकते हैं। उनका जो है गैमेट एक्सचेंज हुआ, उसके बाद जो फर्टिलाइज्ड एग्स हैं, अंडे जो हैं, वो होस्ट की एक्सक्रीटा के साथ, फीसिस के साथ बाहर आ जाएंगे, राइट। सो देखते हैं, adult worm live in the lumen of the small intestine. वो ढेरों अंडे देंगे। फीमेल में produce approximately 200,000 eggs per day which are passed with the faeces. जो अंडे फर्टिलाइज्ड होंगे, right, they become infective after 18 days to several weeks, that is the second stage juvenile. अब ध्यान रखना यहां पे एस्कैरिस के लाइफ साइकिल में ना मोल्टिंग होती है, first moulting, second moulting, third moulting, fourth moulting. तो कई बार मोल्टिंग से रिलेटेड क्वेश्चन पूछ लेते हैं। फर्टिलाइज्ड एग्स जो है जब वो मिट्टी में आ जाते हैं, सॉइल में आ जाते हैं, तो वहां पे फर्स्ट मोल्टिंग होती है। सो हमें ध्यान रखना है that the first molting occurs in soil, क्योंकि मिट्टी में वो मॉइस्चर, वो टेम्परेचर उन्हें अवेलेबल है, सही तापमान पे, सही मॉइस्चर पे मोल्टिंग हो गया और उसके बाद वो इन्फेक्टिव है। The second stage is the infective stage. यहां पे पूरा लाइफ साइकिल भी आपको बना करके दिखाया गया है। जो सेकंड स्टेज है, राइट जी, सेकंड स्टेज जो एम्ब्रियोनेटेड एग्स है, जिसको सेकंड स्टेज जुवेनाइल कहते हैं, जब वो हमारे शरीर में इंटेस्टाइन में चला जाएगा, तो एस्कैरिस जो है इसके बारे में कहते हैं 21 डे वॉन्डरिंग टूर होता है। शरीर के अलग अलग ऑर्गन्स में लार्वा जो है वो मूव करता है और फाइनली फिर इंटेस्टाइन तक पहुंच जाता है। सो देखते हैं ये कैसा होता है। इंटेस्टाइन में गया, इंटेस्टाइन की ब्लड वेसल्स में चला जाएगा, इंटेस्टाइन की वॉल को पेनिट्रेट करा, ब्लड वेसल्स में चला गया, फिर हिपैटिक पोर्टल वेन के जरिए लिवर में चला जाता है। लिवर से जो वेन बाहर निकलती है उसको क्या बोलते हैं? Hepatic vein. Hepatic vein से फिर ये inferior vena cava of heart में चला जाता है। हार्ट में आप जानते हैं right atrium, left atrium. So right atrium से राइट वेंट्रिकल में पहुंचा, राइट वेंट्रिकल से ये पल्मोनरी ट्रंक के थ्रू होता हुआ लंग्स में चला जाता है। लंग्स की ब्लड वेसल्स में जब गया तो ब्लड वेसल से ये पेनिट्रेट करता हुआ एल्वियोलाई ऑफ लंग्स में चला जाता है। एल्वियोलाई ऑफ लंग्स में फिर इसका सेकंड एंड थर्ड मोल्टिंग होता है और उसके बाद फिर ये ब्रोंकाई से होता हुआ, राइट ट्रैकिया से होता हुआ फेरिंग्स तक आता है। कई बार नाक से या मुंह से बच्चों के बाहर भी आ जाता है एस्कैरिस, ऐसा भी होता है। या मान लीजिए पेशेंट को गले में फील हुआ और उसने फिर <coughs> ऐसे कफ करा और उसने फिर स्वेलो कर लिया तो ईसोफेगस से होता हुआ फिर स्टमक और इंटेस्टाइन में चला गया। सो ये जो 21 डे वंडरिंग टूर है, फिर इंटेस्टाइन में जाकर के फाइनली एडल्ट वर्म जो है वो बनता है। क्लियर हुआ है जी आपको? राइट मेरे बच्चे? फिर से दोबारा मैं क्विकली रिपीट कर दूं, एस्कैरिस का कोई इंटरमीडिएट होस्ट नहीं है, right. Life cycle is monogenetic, एक ही होस्ट है। तो फिर हम देखेंगे इंफेक्शन कैसे हो रहा है। Infection is directly through contaminated food, water, या बच्चे मिट्टी में खेल रहे हैं, नाखूनों में मिट्टी भर गई, उसे मुंह में डाल लिया, तो जो एस्कैरिस के फर्टिलाइज्ड एग्स थे जिनके अंदर एम्ब्रियो बन चुका है, सेकेंड स्टेज जुवेनाइल जो है वो इन्फेक्टिव है। वो पहुंचा स्टमक में, स्टमक से इंटेस्टाइन में, इंटेस्टाइन की वॉल को पेनिट्रेट करा तो पहुंच गया ये हिपैटिक पोर्टल वेन में, वहां से पहुंच गया लिवर में, लिवर से हिपैटिक वेन, हिपैटिक वेन से इंफीरियर वेना केवा, उसने हार्ट में ब्लड ड्रेन करा राइट एट्रियम में, राइट एट्रियम से राइट वेंट्रिकल, राइट वेंट्रिकल से ब्लड पंप किया जा रहा है लंग्स की तरफ, पल्मोनरी सर्कुलेशन में आ गया, लंग्स के एल्वियोलाई में पहुंच गया, सेकंड और थर्ड मोल्टिंग हुई, वहां पे फिर ये लार्वा मूव करना शुरू करता है ट्रैकिया की तरफ, ब्रोंकाई के थ्रू होता हुआ फेरिंग्स में आया, फेरिंग्स से फिर ये चला, pharynx is a common passage for food and air, pharynx से ईसोफेगस, ईसोफेगस से स्टमक और स्टमक से फिर स्मॉल इंटेस्टाइन। तो ये पूरा पाथवे आपके सामने जो है बना करके दिखाया गया है, पॉइंट नंबर वन से लेके टू थ्री फोर फाइव, इसको आप थॉरली जो है देख लेंगे, मैंने ओरली आपको सारा एक्सप्लेन कर दिया है। ठीक है मेरे राजा बेटा, हाँ जी चलें आगे।
राइट, रत्ना कह रही है अब कोई मिट्टी में नहीं खेलेगा जी। <laughs> बिल्कुल, बहुत जरूरी है ये चीज। बच्चे जब आप डॉक्टर बनेंगे तो ऑफकोर्स आप ये बात समझाएंगे बच्चों को भी और उनके पेरेंट्स को भी। वेल, यहां पे लिखा है जी fertilised eggs embryonate depending upon environmental conditions. यदि मिट्टी में ऑप्टिमम मॉइस्चर, वार्मथ, वो सब चीजें प्रेजेंट हैं तो ये लार्वा इन्फेक्टिव होगा, मोल्टिंग हो जाएगी इसमें। Infective eggs are swallowed and the larvae they hatch. Larvae जो हैं they invade the intestinal mucosa, intestinal lining को पेनिट्रेट करेंगे and are carried via the portal. ध्यान रखिएगा, मैंने बोला ना portal circulation, hepatic portal vein बोला था। Systemic circulation and lymphatic circulation के जरिए भी अल्टीमेटली लंग्स तक पहुंच जाते हैं। The larvae mature in the lungs, penetrate the alveolar wall, they ascend the bronchial tree to the throat, pharynx मतलब गले में आ गए, फिर दोबारा अगर पेशेंट उन्हें स्वेलो कर लेता है तो फिर से पेट में चले गए। Upon reaching the small intestine they develop into adult worms, और बहुत सारे एडल्ट वर्म्स भी हो सकते हैं, जैसा कि मैंने शुरू में ही आपको दिखाया था उस सर्जिकल प्रोसीजर में। एक से दूसरे में इंफेक्शन स्प्रेड कैसे होगा? फर्टिलाइज्ड एग्स जो हैं पैरासाइट के, अगर एग्स फर्टिलाइज्ड नहीं है तो वो इन्फेक्टिव नहीं है। फीको ओरल रूट है, कॉन्टेमिनेटेड फूड या वाटर या सब्जियां गंदे पानी से धोई गई हैं, सब्जियों के ऊपर मिट्टी लगी हुई है, हमने उसे वैसे खा लिया है फ्रूट्स को, तो उसके जरिए भी फैल जाएगा। जैसा आपको यहाँ पे दिखाया भी गया है कि आप बाहर से स्ट्रीट फूड जैसे खाते हैं, हो सकता है उसे बहुत अच्छे पानी से ना धोया गया हो। आप देख रहे हैं यहाँ पे कप बर्तन ये किस प्रकार से धोए जा रहे हैं, गंदे पानी से ही। तो जो इन्फेक्शंस फैलते हैं ना वो इसी तरीके से फैलते हैं। तो आपको अपनी जुबान के टेस्ट पे थोड़ा सा कंट्रोल रखना चाहिए इस चीज में। The transmission can be indirect by vehicles like contaminated food or water. Transmission can be by contact with unclean hands and fingers. मान लीजिए दो छोटे बच्चे आपस में खेल रहे हैं, एक के नाखूनों में मिट्टी लगी हुई है, उसमें एस्कैरिस के एग्स हैं, दूसरा उससे हाथ मिला रहा है, राइट, या उसकी उंगली पकड़ के उसने मुंह में डाल ली है, तो उससे भी हो जाएगा। क्लियर है जी? हाँ जी, स्क्रीन पे देखते हैं इस समय क्या कह रहे हैं बच्चे। जिफ्रा कह रही है अमेजिंग, ग्रेट। साक्षी, स्वाति, युक्ता, राजाराम, मुनीश, असरा, आनंद, राहुल, अनुरेश, जयंत, संदीप। क्लियर हो रहा है जी? ज्यो-, ज्योतिष कुमार, ब्यूटीफुल नेम, राहुल, ऋषिकेश, अंकिता, यश, सना, कमरान। मोल्टिंग पूछ रहे हैं आप। मोल्टिंग का मतलब होता है शेडिंग ऑफ द एक्सोस्केलेटन, अपने कवच को शेड करना और अगली अवस्था की तरफ बढ़ना, that is what is moulting, right. आपके लाइक्स में कमी नहीं आनी चाहिए।
एनर्जी का काम करते हैं, एटीपी का। So we have I think more than, uh, कितने स्टूडेंट हैं, 360 students. So I want 360 likes and class खत्म होते होते 500 लाइक्स आपकी तरफ से होने चाहिए। चलो जी आगे बढ़े। अब नेक्स्ट ये जो बताने जा रहा हूं ना बेटा, ये और भी भयानक है। आपको पता है filariasis, इसको एलिफेंटियासिस भी बोल देते हैं। सो हम filariasis या एलिफेंटियासिस के बारे में पढ़ने जा रहे हैं। हिंदी में हम इसे हाथी पांव भी कह देते हैं। अभी आप पेशेंट्स को देखेंगे ना तो आपको बहुत हैरानी होगी देख करके। सुनिए, filariasis जो है ये कई प्रकार का हो सकता है। आपने एक तो वुचेरेरिया बेनक्रॉफ्टी वर्म के बारे में पढ़ा है, इसके अलावा और भी होते हैं। Filariasis is divided into three groups according to the area within the body. शरीर के कौन से हिस्से को वो इफेक्ट कर रहे हैं। There can be lymphatic filariasis, there can be subcutaneous filariasis, there can be serous cavity filariasis. आगे बढ़ते हैं। कॉजेटिव एजेंट्स ऑफ filariasis, कौन इसे कॉज कर रहा है? Filariasis is caused by thread like filarial nematodes, thread like filarial nematodes which belong to the phylum Aschelminthes in the superfamily Filarioidea. Filarioidea is the superfamily और इसमें बहुत सारे नेमेटोड्स हैं जो करते हैं ह्यूमंस को इफेक्ट। मुख्य रूप से जो हम यहां पे देख रहे हैं, जो एक नाम आप जरूर याद रखिएगा, that is Wuchereria bancrofti. Even Brugia malayi भी नाम एनसीईआरटी में दिया है, सो आप ये भी याद रखिएगा। And there is Brugia timori also. पहले दो तो आपको याद रखने ही रखने हैं। एलिफेंटियासिस, लिम्फेटिक filariasis है ये। लिम्फ का फ्लो ब्लॉक हो जाता है। एक्चुअल में इस वर्म का जो लार्वा होता है ना, माइक्रोफिलेरिया, वो लिम्फ का फ्लो ब्लॉक कर देता है। लिम्फ वेसल्स जब ब्लॉक हो जाती हैं तो सूजन हो जाती है शरीर में, पैर सूज जाते हैं बहुत ज्यादा। मेल्स के केस में स्क्रोटम में स्वेलिंग हो सकती है, फीमेल के केस में वल्वा यानी एक्सटर्नल जेनिटेलिया या इवन ब्रेस्ट में भी। Now this filarial worm, it has a digenetic life cycle. Digenetic का मतलब यहां पे दो होस्ट हैं, एक तो हो गए ह्यूमंस, दूसरा होस्ट पता है आपको क्या है? ये भी मच्छर फैलाते हैं, क्यूलेक्स मॉस्किटो, ध्यान रखिएगा। The adult male and female worm, they live in the lymphatic system. हमारी लिम्फ वेसल्स में रहता है ये वर्म, राइट? इसका जो लार्वा होता है उसे माइक्रोफिलेरिया कहते हैं। After the male and female worms mate, जब मेटिंग होती है उनमें, the female gives birth to thousands of microfilariae. These microfilariae are the लार्वे। नाउ ये क्या करते हैं, एक तरह से नॉक्टर्नल पीरियोडिसिटी शो करते हैं। नाइट के टाइम पे ये हमारी सुपरफिशियल वेसल्स में आ जाते हैं। मलेरिया के केस में भी बताया था ना, RBCs containing gametocyte stage migrate to superficial vessels. ऐसा ही ये लार्वे रात के समय they are showing nocturnal periodicity, they migrate to your superficial vessels, ताकि मच्छर जब खून चूसे, मॉस्किटोज जो है वो सुपरफिशियली आपकी स्किन में से ब्लड सक कर लेगा, लिम्फ वेसल्स पेनिट्रेट कर देगा, सो वहाँ से ये मॉस्किटो के शरीर में चले जाएँ। सो यहाँ पे लिखा है microfilariae are picked up by vector insects. Insect का नाम याद रखना है, female Culex mosquitoes during a blood meal, जब वो हमारा ब्लड सक कर रहे हैं, सो माइक्रोफिलेरिया लार्वे चले जाएँगे उनके शरीर में। आगे का डेवलपमेंट मॉस्किटो की बॉडी में होता है। In the intermediate host which is the mosquito, the microfilariae molt and develop into third stage. The third stage is the infective stage. Okay, now upon taking another blood meal, जब वो दूसरे इंसान को काटने जाएगा मॉस्किटो, तो आप जानते हैं मॉस्किटोज अपना सलाइवा डालते हैं, सलाइवाज में एंटीकोएगुलेंट्स होते हैं। The vector insect injects, it injects the infectious larvae into the dermis layer of the human skin. Skin पे मच्छर ने काटा, अपना सलाइवा डाला, सलाइवा के साथ ही माइक्रोफिलेरियल लार्वे भी डाल दिए, जैसा हमने मलेरिया के केस में प्लाज्मोडियम की स्पोरोजोइट स्टेज के बारे में पढ़ा था। After about 1 year, the larvae molt through two more stages, maturing into the adult worms, जिसमें कि समय लगता है। सो आप देखिए कि इसमें प्राइमरी होस्ट क्या है, ह्यूमंस, ध्यान रखना है। इंटरमीडिएट होस्ट क्या है, क्यूलेक्स मॉस्किटो, और इसके लार्वे का नाम क्या है, माइक्रोफिलेरिये। वुचेरेरिया बेनक्रॉफ्टी के बारे में पढ़ रहे हैं, फिलेरियल वर्म जिसे कहते हैं। आई होप जितनी बातें मैंने अभी तक बताई हैं क्लियर हुई हैं। आनंद, जिफ्रा, मौसमी, जितेंद्र, अदिति, यश, राजाराम, धर्मेंद्र, अनिल, मोनीश, रत्ना, सलमान, जिफ्रा, क्लियर है जी? आगे बढ़ सकते हैं, बताइए जल्दी से। आपने रियासुद्दीन ने लिखा lymphatic filariasis is a disease associated with parasitic infection of one of the three nematodes. Right, great, बिल्कुल। <laughs> मेरा सेंटेंस आपने एज इट इज लिख करके भेजा है, ग्रेट जी। चलिए, खुशी होती है इस बात से कि आप लोग लगातार जो है चीजों को समझ रहे हैं। इस प्लेटफॉर्म का यही मकसद है कि घर बैठे भी आपको बेहतरीन एजुकेशन मिलती रहे, क्वालिटी एजुकेशन जिसमें कोई मिलावट नहीं है। मोल्टिंग मैंने थोड़ी देर पहले भी बताया Rajaram, shedding of the exoskeleton. जैसे हम स्नेक के केस में भी कहते हैं ना, मोल्ट करते हैं, सांप अपनी केंचुल उतारते हैं, तो बहुत से जानवर होते हैं जो मोल्टिंग करते हैं, चलो जी आगे बढ़ो, बिल्कुल वेरी गुड। नाउ अब आप ये तस्वीर देख करके थोड़ा विचलित मत होइएगा। आप इसमें देख पा रहे हैं ये पेशेंट की लेग कितनी ज्यादा सोलन है, दिख रहा है आपको? यहां भी दिख रहा है, सेकंड पिक्चर में भी दिख रहा है और इस पिक्चर में भी दिख रहा है। ये तीनों लोग जो बैठे हुए हैं, you can see the swollen limbs. Now elephantiasis इसको इसीलिए कहते हैं, मैंने कहा ना हाथी पांव भी बोलते हैं कि ऐसा है कि हाथी जैसे पैर हो जाते हैं, लेग्स हो जाती हैं। ऐसा क्यों हो जाता है बेटा? देखो, लिम्फ का फ्लो जब ब्लॉक होगा, लिम्फ रिटर्न नहीं हो पाएगा ब्लड सर्कुलेशन को, ग्रेविटी के कारण the lymph tends to accumulates in the lower body part. तो यही कारण है कि टांगे जो है वो इतनी बड़ी-बड़ी हो जाती हैं या पैर इतने बड़े-बड़े हो जाते हैं, डिफॉर्म हो जाते हैं, राइट। और इलाज कर पाना भी बहुत मुश्किल हो जाता है इस चीज का। इंडिया में भी बहुत जगहों पे ये देखने को मिलता है। आप गूगल पे या यूट्यूब पे इससे रिलेटेड वीडियोस भी चेक कर सकते हैं। अब मैं स्क्रीन पे देख पा रहा हूं कि बहुत से बच्चे इसको देख करके हैरान हो रहे हैं। हाँ जी, असरा, चंदन, आनंद, रत्ना, विधि कह रही है पहले भी यूट्यूब पे देखा है। राहुल पूछ रहे हैं क्रैश कोर्स कब से शुरू होगा? आ, जल्द से जल्द शुरू हो रहा है। केमिस्ट्री के क्लासेस अश्विनी सर आज से ही शुरू कर रहे हैं, कमिंग वीक से मैं भी शुरू कर रहा हूं। आपके लिए जरूरी है सब्सक्रिप्शन लेना पहले। आप जैसे ही सब्सक्रिप्शन ले लेंगे बेटा, आप हमसे वहीं डायरेक्ट जुड़ जाएंगे। बायोलॉजी पढ़िए मुझसे, केमिस्ट्री अश्विनी सर से, फिजिक्स महेंद्र सर से। More important is to buy the subscription first, right? So subscription के लिए मैंने कोड आपको बताया था, क्या? SACHINLIVE, याद रखेंगे, भूलेंगे नहीं। चलिए आगे बढ़े। नाउ देखिए इधर, <clears throat> the most distinctive symptom of lymphatic filariasis is elephantiasis. Oedema यानी सूजन हो जाता है, thickening of the skin and the underlying tissues, especially in the legs and genitals. Edema occurs when the parasite lodge in the lymphatic system. जब वो लिम्फेटिक सिस्टम में चला जाता है तो लिम्फ का फ्लो ब्लॉक हो जाता है। ये वाली तस्वीर देख के आपको और भी ज्यादा हैरानी हो रही होगी। क्या आप देख पा रहे हैं? इसी पेशेंट की दूसरी लेग देखिए, पेशेंट का हाथ देखिए और ये वाली लेग जो लिम्फेटिक filariasis से अफेक्टेड है, एलिफेंटियासिस जिसे कहते हैं। ये रहा पेशेंट का पैर और ये देखिए बाकी का हिस्सा, right. This is the outcome. मैं आपसे हमेशा कहता हूं मच्छर, मॉस्किटोज जो है वो कितने भयानक साबित हो सकते हैं हमारे लिए, उसका ये आपके सामने प्रूफ है, राइट। आनंद जी, राजाराम, रत्ना, निशा, क्लियर है जी?
बिल्कुल जी, क्रैश कोर्स जो है वो पेड है बेटा, वो प्लस के प्लेटफॉर्म पे है। मैं बार बार आपसे कह रहा हूं, क्रैश कोर्स यूट्यूब पे नहीं है, Unacademy PLUS के प्लेटफॉर्म पे है। चलो जी आगे बढ़ते हैं। नाउ इसमें inflammation of the lymph nodes है, फीवर होगा, nausea and vomiting, vulva and breast enlargement in females, hydrocele और the swelling of scrotum in case of males. Males में भी स्क्रोटम में जो है स्वेलिंग हो जाती है जिसे हाइड्रोसील कहते हैं। आगे देखते हैं फेसियोलोप्सियासिस, फेसियोलोप्सिस बस्की, अनदर वर्म। हम helminth diseases पढ़ रहे हैं ना, इसको इंटेस्टिनल फ्लूक भी कहते हैं। ये स्मॉल इंटेस्टाइन को इफेक्ट करता है। आपको डिजीज का नाम और फेसियोलोप्सिस बस्की इंटेस्टिनल फ्लूक इतना नाम याद रखना है। क्लियर है जी? याद रखेंगे। <clears throat> Yes Sana, it is very dangerous. Jyotish, Shruti Negi, Neeta, Rajaram, Satish Kumar ji आपका नाम भी ले लेते हैं। पुनीता कह रही आंखें खुली की खुली रह गई हैं। <laughs> कृष्ण कुमार यादव, ये क्लास ट्वेल्थ का सिलेबस चल रहा है बेटा, जिसमें human health and disease discuss किया जा रहा है। फेसियोला हेपेटिका अलग होता है बेटा, Fasciola hepatica is sheep liver fluke, Fasciola hepatica is sheep liver fluke, right. वो शीप के लिवर को इफेक्ट करता है। यहां पे हम फेसियोलोप्सिस बस्की की बात कर रहे हैं, ये इंटेस्टिनल फ्लूक है, राइट। इसके लार्वे हैं मेटासर्केरिया। दूसरा होस्ट है प्लेनॉर्बिस, जो कि स्नेल्स हैं। इंटेस्टिनल इन्फ्लेमेशन है, अल्सर्स हैं, डायरिया है। शीप लिवर फ्लूक में भी ऐसा होता है ना, primary host is sheep, secondary host is snail, Planorbis या लिम्निया। वहां पे भी मेटासर्केरिया लार्वे होते हैं जिन पे शीप फीड करती है तो शीप की बॉडी में चले जाते हैं वो। Next is Schistosoma haematobium, blood fluke, ये भी इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना। शिस्टोसोमा यूरिनरी ब्लैडर की ब्लड वेसल्स में भी होती है, schistosomiasis कॉज करता है। सो डिजीज का नाम शिस्टोसोमियासिस, पैथोजन का नाम शिस्टोसोमा हेमेटोबियम। इसकी और स्पीशीज भी होती हैं, शिस्टोसोमा मानसोनी, शिस्टोसोमा जापोनिकम। आप ये एक ही याद रख लीजिएगा, राइट। यहां पे शिस्टोसोमा आपको दिखाया गया है। पोर्टल ब्लड वेसल्स में है, मेसेंट्रिक वेन में भी है। इसमें सर्केरिया लार्वे हैं। Cercariae in water penetrate the skin when it comes in contact. इसमें ब्यूलिनस या मेलानिया स्नेल दूसरा होस्ट है। यूरिनो, यूरोजेनिटल schistosomiasis ये कॉज करता है, schistosomiasis, शिस्टोसोमा हेमेटोबियम, याद रहेगा इतना। चलिए, hyatid disease क्या है? hyatid disease जो है इसको डॉग टेपवर्म डिजीज भी कहते हैं। इकाइनोकोकस ग्रेन्युलोसस इंपॉर्टेंट है, याद रखना। हमने पोर्क टेपवर्म तो पढ़ा था, टीनिया सोलियम, ऐसे ही डॉग टेपवर्म भी होता है, कैट टेपवर्म भी होता है, टीनिया पिसिफॉर्मिस कहते हैं उसे। फिश टेपवर्म भी होता है, डायफाइलोबॉथ्रियम लेटम। सो टेपवर्म्स जो है वो सिर्फ ह्यूमंस को इफेक्ट नहीं करते, और भी कई जानवर हैं जिन्हें इफेक्ट करते हैं। सो hyatid disease में हाइडेटेड सिस्ट बन जाते हैं बॉडी में, फुटबॉल जितने बड़े बड़े सिस्ट भी बन सकते हैं। In the intestine of dogs ये पाया जाता है, cats, foxes and man. Humans में कैसे आ जाएगा? मान लीजिए घर में आपने पेट पाला हुआ है, डॉग जो है, और डॉग की बॉडी में सपोज करो ये टेपवर्म है, राइट, और उसकी एक्सक्रीटा के साथ इसकी प्रोग्लॉटिड्स जो है, लार्वे जो है बाहर आएंगे, और डॉग ने एक्सक्रीटा पास आउट करा, मान लीजिए डॉग के एनल रीजन में वो एक्सक्रीटा ड्राई होके वहीं लगा रह गया और वो हवा में उड़ रहा है, कुत्ता आपने घर में पाला हुआ है, आप डॉग से खेल रहे हैं, हो सकता है वो जो एक्सक्रीटा है आपके फूड में चला जाए जो आप खा रहे हैं, या गलती से हवा से उड़ता हुआ आपके मुंह में चला जाए, तो लार्वा पहुंच गए ना फिर आपकी बॉडी में। This is how these infections happen. हम पेट्स जो है पाल तो लेते हैं, लेकिन फिर उनकी पूरी देखरेख करना जरूरी है कि भाई उनका इम्यूनाइजेशन हुआ हो, उनको कोई स्किन डिजीज तो ना हो। पेट्स के बाल भी झड़ते हैं, कैट्स के केस में तो पर्टिकुलरली। सो बिल्ली के बाल अगर आप इनहेल कर रहे हैं तो आपके लंग्स में इकट्ठे होते रहेंगे। सो ये सारी चीजों का ध्यान देना भी बहुत जरूरी है। सलमान कह रहे हैं सर आपको ठंड नहीं लग रही? <laughs> बेटा यहाँ पे एसी चल रहा है इस समय। आ, बैंगलोर का मौसम इतना ठंडा नहीं होता जहां आप हैं, शायद अगर आप नॉर्थ इंडिया में हैं तो वहां इस समय ठंड ज्यादा होगी, यहां नहीं है बिल्कुल भी। वेल, hyatid disease की बात कर रहे थे। Mode of infection is by playing with the pet dogs. मैंने बोला ना, अगर डॉग की इंटेस्टाइन में है तो एक्सक्रीटा से अगर हमारा खाना कंटेमिनेट होता है तो उससे हमारी बॉडी में चला जाएगा। Secondary host human, sheep, goat, pig बहुत सारे हो सकते हैं। The parasite liberates toxins which have harmful effects on the body, brain of the host. और शरीर में बहुत बड़े सिस्ट भी बना देता है ये, हाइडेटेड सिस्ट जिसे कहते हैं। ठीक है जी। <coughs> कुछ बच्चों ने कहा है why only in one leg, ये जरूरी नहीं होता एक लेग में हो, वो तो बाय चांस जो हमने <coughs> I am so sorry patient दिखाया उसमें वन लेग में, दोनों लेग्स में भी हो सकता है। इट इज नॉट नेसेसरी कि वन लेग में ही होगा। ठीक है जी। असरा अली कह रही है कि यूपी में भी इस समय बहुत ठंड है। <laughs> भारत जी नॉर्थ इंडिया से हैं, दैट इज ग्रेट। एलिफेंटियासिस का ट्रीटमेंट आप गूगल पे चेक कीजिएगा रत्ना वर्मा, आप इसके बारे में बड़ा मुश्किल हो जाता है इसका इलाज करना, कई बार हमें सर्जिकली जो है ड्रेन करके लिम्फ निकालना पड़ता है। राइट जी। गायनेकोफोरिक कैनाल का जिक्र कर रहे हैं कब-, कविनंदन, शिस्टोसोमा के लाइफ साइकिल में, राइट, बिल्कुल जी।
चलिए आगे बढ़े बच्चे। नेक्स्ट, एनकाइलोस्टोमियासिस, एनकाइलोस्टोमा ड्यूडिनेल, इसको हुकवर्म कहते हैं। ये भी स्मॉल इंटेस्टाइन का पैरासाइट है। छोटे बच्चों में ये इंफेक्शंस ज्यादा कॉमन होते हैं। Larvae they bore through the skin of the feet. नंगे पैर आप चल रहे हैं गंदी जगह पे कहीं भी, तो हुकवर्म के लार्वे जो हैं आपके पैरों के जरिए, स्किन के जरिए पेनिट्रेट कर जाएंगे। Itching and inflammation of the skin, anaemia, mental physical disorders, worms जो टॉक्सिन सिक्रीट करते हैं उनके कारण। Next is Enterobius vermicularis. Enterobius vermicularis, it is also called pinworm, seatworm और थ्रेडवर्म। ऑक्सूरियस भी कहते हैं इसे। ये एंटीरोबियसिस करता है, ये ऑक्सूरियसिस करता है। छोटे बच्चों में ज्यादा कॉमन है ये, सीकम में, कोलोन में, अपेंडिक्स में। The worm migrates to the perianal region during night to lay the eggs, so it causes itching in the anal region. और बच्चे, छोटे बच्चे अगर अपने नाखूनों से एनल रीजन को स्क्रैच करते हैं, इच करते हैं, और मान लीजिए उसके एग्स जो है नेल्स में आ गए और उसके बाद फिर से बच्चे ने उसे खा लिया, अपने मुंह में उंगली डाल ली, तो auto infection of the same host भी हो जाता है। क्लियर है जी? सौरभ कह रहे मेरा जन्मदिन है जी, हमारी तरफ से आपको जन्मदिन की ढेरों शुभकामनाएं। God bless you, wish you a very bright future. चलो जी आगे बढ़ते हैं। एंटीरोबियस का था by swallowing eggs with the food. There is anal itching, appendicitis, nervous trouble. Worm के द्वारा सिक्रीट गए टॉक्सिन्स जो हैं वो नर्वस सिस्टम को इफेक्ट करते हैं। Next is trichinellosis, Trichinella spiralis. आपको ये सब वर्म्स याद रखने होंगे। एनिमल किंगडम भी जब हम पढ़ेंगे ना, उसमें भी एशलमिन्थस फाइलम में ये वर्म्स आपको दोबारा से बताऊंगा। Ascaris lumbricoides, Wuchereria bancrofti, Schistosoma haematobium, Taenia solium, Taenia saginata, Diphyllobothrium latum, Trichinella spiralis, right, Echinococcus granulosus. तो भाई ये लिख लिख के याद होंगे आपको, ये इतने आसानी से तो याद नहीं होंगे, प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। लिखिए एक बार, दो बार, तीन बार, उनके कॉमन नेम्स, उनके जोलॉजिकल नेम्स, आपको अपने आप चीजें याद हो जाएंगी। Trichinella spiralis is Trichina worm, encysted larvae in the striated muscles. हमारे मसल्स में जो है इसके लार्वे एनसिस्टेड वे में पाए जाते हैं, एडल्ट्स जो है इंटेस्टाइन में। ट्राइचिनेलोसिस ये कैसे हो जाता है? इम्प्रॉपरली कुक्ड इन्फेक्टेड पोर्क जो है, जैसे टेपवर्म के केस में बताया था ना, टेपवर्म में भी मीजली पोर्क था, लार्वा जो है it appears as white dots on the skeletal muscles of pig, ऐसा ही इसके केस में भी है।
ड्रैकनक्यूलोसिस, देखिए ये भी बहुत ही भयानक है, Dracunculus medinensis, it is called guinea worm. Guinea worm जो है आप देख पा रहे हैं पेशेंट के पैर में से ये बाहर निकल रहा है। फीमेल जो है it produce female worm subcutaneous tissue में रहती है, स्किन के नीचे। It produces a secretion which causes ulcer on the skin. Skin में छेद करके ये वर्म वहां से बाहर निकलती है। एकदम से सारी वर्म बाहर नहीं आएगी। मान लीजिए ये स्किन है और थोड़ा सा वर्म वहां से दिखाई दिया तो आप उसे खींच के नहीं निकाल सकते ऐसे। आपको डेली उसको थोड़ा थोड़ा खींच के, मान लीजिए एक स्टिक, मैच स्टिक या एक डंडी कुछ भी ले ली, उसके ऊपर लपेट के डेली उसको वहां रखते जाना है और कई दिनों बाद वो पूरा वर्म फिर वहां से बाहर निकलेगा, राइट। सो जैसे आप इस पेशेंट के पैर में से वर्म निकलता हुआ बाहर देख रहे हैं, मैं स्क्रीन पे देखना चाहूंगा आप लोगों का क्या रिएक्शन है। <coughs> हाँ जी, <clears throat> असरा, सुहेब, तनु, प्रथमेश, अंकिता, युवराज, जिफ्रा, तौसीफ, ऋषिकेश, सतीश। सतीश कह रहे हैं जल्दी से ये टॉपिक खत्म कर दीजिए। बेटा जितना <laughs> सिलेबस में इंक्लूडेड है सतीश उतना तो हमें कवर करना पड़ेगा ना। एंड एक कॉमन एंट्रेंस एग्जाम हो चुका है, पेपर का स्टैंडर्ड थोड़ा बढ़ सकता है, सो हमें अपनी तैयारी उसी हिसाब से रखनी चाहिए ना। हमें सिर्फ सिलेबस खत्म करने की जल्दबाजी नहीं होनी चाहिए। जरूरी यह है कि वो चीज इफेक्टिवली खत्म हो, थॉरली खत्म हो, ताकि कॉन्फिडेंस आपके ऊपर जरूर आपको रहे। चलो जी आगे बढ़ते हैं। नाम लिख लिख कर ही याद होंगे बच्चे, लिखे बिना याद नहीं होंगे। इसका इंटरमीडिएट होस्ट जो है साइक्लोप्स है, ये ध्यान रखना, this is important. Guinea worm disease जो है इंटरमीडिएट होस्ट है साइक्लोप्स, वाटर फ्ली कहते हैं जिसे। Trichuriasis, Trichuris trichiura, Trichuris trichiura is the whip worm, caecum and appendix में है। डिजीज का नाम, पैथोजन का नाम, और जहां कहीं इंटरमीडिएट होस्ट आ रहा है, सबके लाइफ साइकिल्स तो पढ़ने ही नहीं है, मैंने आपको पहले ही बता दिया। Mode of infection by taking the eggs which are contaminating your food. Loiasis, ये भी खतरनाक है, आप इधर देख पा रहे हैं इस पेशेंट में आई बॉल में आप देखिए स्क्लेरा रीजन में आपको आंख के अंदर बैठा हुआ ये वर्म नजर आ रहा है। Can everybody see this? This is called eye worm, Loa loa eye worm, subcutaneous tissues of the eye. चलिए मुझे बताएंगे जल्दी से कि सब लोग देख पा रहे हैं इसे। तौसीफ, पहले सारा सिलेबस कवर होगा, आपको पहले से डेट्स नहीं डिक्लेयर कर सकता ये कब होगा वो कब होगा। प्लीज चैनल पे आप जुड़े रहिए, बेल आइकन को आपने प्रेस करा हुआ है, नोटिफिकेशन आप तक आएंगे, सो हर टॉपिक का आपको पता चलता रहेगा। ठीक है जी, पहले से प्रिडिक्ट नहीं कर सकते ये कब होगा वो कब होगा। बुशरा, ऋषिकेश, Rajaram, Neha, Ankita, clear है जी? लोएसिस, राइट। सो इस तरह से ये वर्म आई में चला जाता है। This is called Loa loa और the eye worm. This is by the bite of infected deer fly, Chrysops. Deer flies के काटने से ये होता है। चलो सो आगे देखते हैं। अब हम जल्दी से देख लेते हैं पांच मिनट में कि बहुत सारे फंजाई भी हैं जो डिजीजेस करते हैं, fungal diseases. मैं आपको दिखा देता हूं। Fungal diseases को हम ringworm कह देते हैं, tinea, dermatophytosis. It's a clinical condition caused by fungal infection of the skin. Ringworm is a misnomer, कोई वर्म नहीं है ये कर रहा है। रिंग वर्म्स क्या है कि आप गोल गोल निशान पड़ जाते हैं, जैसे आप ये रिंग लाइक उभरे हुए रेड कलर के निशान देख पा रहे हैं, this is what is ringworm. Skin को इफेक्ट करता है, नाखूनों को, बालों को इफेक्ट कर सकता है। Dermatophytes of the genera Trichophyton याद रखना, Epidermophyton, Microsporum, these are the most common causative agent. These fungi attack various parts of the body. Now what are those various parts? ध्यान रखना कि एक तो ये केराटिन प्रोटीन पे फीड करते हैं। केराटिन कहां होता है? हमारी स्किन में है, बालों में है, नाखूनों में है, तो ये उस पे फीड करते हैं। The fungi, they thrive on skin that is warm and moist, but they also survive on the tissues like the hair shafts, right? Mode of transmission of ringworm क्या है? एक से दूसरे को इंफेक्शन कैसे हो जाएगा? पेशेंट के यूज किए हुए आर्टिकल्स आप यूज कर रहे हैं, पेशेंट के कपड़े यूज कर रहे हैं, टॉवल यूज कर रहे हैं, उससे हो जाता है। मिट्टी में खेलने से भी हो जाएगा। आगे देखते हैं, इधर देखिए, ये वाला टेबल इंपॉर्टेंट है। मुख्य रूप से ना आपको ये याद रखने हैं कि कौन सा ringworm किसे इफेक्ट कर रहा है। Athlete's foot आपने सुना होगा कॉमन नेम, एथलीट फुट करता है टाइनिया पीडिस, पैरों को इफेक्ट करती है ये। जेनिटल इच, जेनिटल एरिया के आसपास ये jock itch भी कहते हैं इसे, Tinea cruris. This is affecting the groin region. Groin region is the area around the reproductive organs. Barber's itch, that is Tinea barbae, face को इफेक्ट कर रहा है। Onychomycosis, Tinea unguium, नाखूनों को। Ringworm in general, Tinea corporis, that can affect anywhere in the body. बहुत सारे नाम इसमें से आपने ऑलरेडी भी सुने होंगे। ये पूरा टेबल जो है ये इंपॉर्टेंट है। This can be framed as a question, इनमें से कुछ भी क्रॉस मैच में भी पूछ सकते हैं आपसे। तो आपकी सहूलियत के लिए हमने जो है ये टेबल यहां पे बना दिया है। क्लियर है जी? राइट। चलिए, वी हैव 399 लाइक्स, जल्दी से इसको 400 पार कराइए, फिर आगे आपको कुछ और इंपॉर्टेंट बातें बता रहा हूं। जल्दी से, I need your likes now.
टेलीग्राम का ये ऐप आपके सेलफोन में होना जरूरी है। टेलीग्राम के ऐप के जरिए आप हमसे जुड़ जाते हैं। सुनिए मेरी बात ध्यान से, आप हमारे लेक्चर्स को हैशटैग NEET LIVE DAILY के साथ टैग करके अपने सोशल मीडिया पे शेयर कर सकते हैं। और इंपॉर्टेंट बात बताऊं, आप इंस्टाग्राम पे मुझे फॉलो कर सकते हैं। आपको करियर रिलेटेड कोई भी क्वेश्चंस पूछने हैं, Unacademy PLUS की सब्सक्रिप्शन को लेकर के कोई सवाल है, अपने सब्जेक्ट को लेकर के सवाल है, तो आप मुझसे बात कर सकते हैं। अश्विनी त्यागी सर भी हैं वहां पे, Ashwini Tyagi dot I I T R, Mahendra Singh sir भी हैं वहां पे, एंड आपके नमो कौल सर भी हैं, द मैजिशियन ऑफ फिजिक्स। आप हम सब लोगों से डायरेक्टली कनेक्ट हो सकते हैं इस मीडिया के जरिए। ठीक है जी, विवेक, मुनीश, बाबू तुलसी, विधि। Now one very important thing, जिन्होंने अभी तक चैनल SCRIBE नहीं करा है हमारा चैनल जरूर SCRIBE कर लीजिए बेटा। आने वाला समय और भी क्रूशियल है, इंपॉर्टेंट है, ये वीडियो लेक्चर्स आपके लिए बहुत जरूरी हैं, राइट। एंड बेल आइकन को हिट करना मत भूलिएगा, बिकॉज इसके जरिए ही आपको इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशंस मिलेंगे। अनअकैडमी जेईई, अनअकैडमी फाउंडेशन हमारे सिस्टर चैनल्स हैं। क्लास 11th के सिलेबस के लिए हम आपको मिलते हैं मंडे, ट्यूसडे, वेडनेसडे। क्लास 12th के लिए मिलते हैं Friday, Saturday and Sunday. SACHINLIVE code use करना नहीं भूलना है। किस लिए? जब भी आपने सब्सक्रिप्शन लेना है। और क्रैश कोर्स के लिए आज ही जल्दी से act fast, act smart, use the code SACHINLIVE and get connected to us, right जी? So Pallavi, Tanu, Zifra, Sohaib, Ratna, Pooja, Asmita, Sunny, Satish, Shivani, Tauseef, Kamran, Shruti Negi, Rishikesh, Kamran, thank you Shruti, thank you for the compliment. Prathamesh, Pallavi, great जी, वंडरफुल। तौसीफ, मैंने पढ़ लिया आपका message. So I wish you all good bye and a very bright future. चलिए जी, तो जल्दी से अब आप जुड़ जाइए हमारे क्रैश कोर्सेज के साथ, ताकि एक बेहतरीन रैंक एक गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज में आप ला पाए। ओके जी, बाय बाय, नमस्कार, गॉड ब्लेस यू।